IPL 2018 के अंतर्गत मंगलवार को खेले गए मैच में rajasthan royals ने किंग्स 11 पंजाब को 15 रन से हराकर प्लेऑफ में प्रवेश की अपनी उम्मीदों को बरकरार रखा है। इस मैच में राजस्थान टीम ने अपने 158 रन के स्कोर को बखूबी डिफेंड करते हुए किंग्स 11 पंजाब को 143 के स्कोर पर सीमित कर लिया। लोकेश राहुल की नाबाद 95 रनों की पारी के बावजूद किंग्स 11 पंजाब को मैच में हार का सामना करना पड़ा। हालांकि rajasthan royals के लिए मैच में 82 रन की पारी खेलने वाले जोस बटलर को मैन ऑफ the match घोषित किया गया, लेकिन अजिंक्य रहाणे की टीम की इस जीत में ऑफ स्पिनर कृष्णप्पा गौतम के योगदान को कम नहीं आंका जा सकता। वो गौतम ही थे जिन्होंने एक ओवर में खतरनाक क्रिस गेल और रविचंद्रन अश्विन को आउट करते हुए पंजाब को मैच की शुरुआत में ही बैकफुट पर ला दिया था। क्रिस गेल मैच में कोई धमाका कर पाते इससे पहले ही गौतम ने उन्हें विकेट कीपर बटलर से स्टंप कराकर पवेलियन लौटा दिया। इसी ओवर में गौतम ने रविचंद्रन अश्विन को भी बोल्ड कर दिया। अश्विन को आउट करने के बाद गौतम ने अलग अंदाज में सफलता का जश्न मनाया। अपने इस प्रदर्शन के सहारे गौतम ने इंग्लैंड लॉयंस और वेस्टइंडीज ए के खिलाफ वनडे सीरीज के लिए भारतीय टीम में चुने जाने का जश्न मनाया। गौतम के इन दो विकेटों के कारण किंग्स 11 पंजाब की टीम उस अंदाज में पारी की शुरुआत नहीं कर पाई जिसके लिए वो जानी जाती है। दरअसल गौतम ने ही वो प्लेटफॉर्म तैयार किया जिसके सहारे राजस्थान ने मैच में जीत हासिल की। मैच में गौतम ने अपने 3 ओवर में केवल 12 रन खर्च किए और 2 विकेट हासिल किए। Next9 sports news room report.